लूका सोलह अध्याय बाईस से छब्बीस पद। और ऐसा हुआ कि वह कंगाल मर गया और स्वर्गदूतों ने उसे लेकर इब्राहिम की गोद में पहुंचाया और वह धनवान भी मरा और गाड़ा गया और अधलोक में उसने पीड़ा में पड़े हुए अपनी आंखें उठाई और दूर से इब्राहिम की गोद में लाजर को देखा और उसने पुकार कर कहा, हे पिता इब्राहिम, मुझ पर दया करके लाजर को भेज दें ताकि वह अपनी अंगुली का सिरा पानी में भिगोकर मेरी जीभ को ठंडी करें, क्योंकि मैं इस ज्वाला में तड़प रहा हूं। परंतु इब्राहिम ने कहा, हे पुत्र, स्मरण कर कि तू अपने जीवन में अच्छी वस्तुएं ले चुका है और वैसे ही लाजर बुरी वस्तुएं, परंतु अब वह यहां शांति पा रहा है और तू तड़प रहा है। और इन सब बातों को छोड़ हमारे और तुम्हारे बीच एक भारी गड्ढा ठहराया गया है कि जो यहां से उस पार तुम्हारे पास जाना चाहे वे ना जा सकें और ना कोई वहां से इस पार हमारे पास आ सकें। उद्धार प्राप्त करने और स्वर्ग जाने का एकमात्र मार्ग yeshu masih है। जब आप yeshu masih को ग्रहण करते हैं तो एक या एक से अधिक आपके पास इस तरह के प्रश्न हो सकते हैं। एक प्रश्न उनके विषय में जिन्होंने कभी ना तो प्रभु के बारे में सुना और ना ही उसे ग्रहण कर पाए। यह है विवेक के न्याय के ऊपर। जो भलाई के लोग हैं वो परमेश्वर को मानते हैं और साथ ही कुछ ऐसे हैं जो अपनी इच्छा से प्रभु को ग्रहण नहीं कर पाते हैं, जैसे कि छोटे बच्चे जो पहले मर जाते हैं, उनका उद्धार कैसे होगा? चाहे कोई व्यक्ति कितना ही छोटा क्यों ना हो, प्रत्येक का न्याय अवश्य ही होगा और उसके बाद प्रत्येक व्यक्ति को या तो स्वर्ग जाना होगा या नरक। यदि बच्चा पांच महीने से पहले मर जाता है, उसका मतलब है आत्मा दिए जाने से पहले, तो वह बच्चा ना तो स्वर्ग से और ना ही नरक से संबंध रखता है। उद्धार पाई हुई संतान को सबसे पहले सभी को सुसमाचार का प्रचार करना चाहिए, चाहे उद्धार की कोई भी संभावना ना दिखाई पड़े। उन्हें प्रचार करने के द्वारा उन्हें उद्धार पाने के अधिक अवसर मिलते हैं। न्याय को स्थापित करने और हमें आज्ञा देने का उद्देश्य हमें दंड देना नहीं है। ये उद्धार की ओर हमें ले जाना है, उसकी इच्छा को जानते हुए। ये हमारे लिए कितना धन्यवादी है कि हमारे पास यह न्याय है।
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और GCNTV दर्शकों, पिछले सत्र में हमने स्वर्ग और नरक और ऊपरी कब्र के आधारित ढांचे के बारे में सीखा। मैं जानता हूं कि आप में से कुछ लोग नरक की वास्तविकता के बारे में जानने के लिए उत्सुक हैं, परंतु उससे पहले मनुष्य जुताई की रूपरेखा में नरक की पूरी समझ होना हमारे लिए आवश्यक है। नरक के बारे में प्रचार करने का कारण यह नहीं कि आप नरक के बारे में जो डर है उसका ज्ञान प्राप्त करें, बल्कि इसीलिए कि आप एक सच्चा जीवन जी सकें, और वो भी नरक की डरावनी सजा को जानने के द्वारा ही नहीं, बल्कि मृत्यु के बाद आने वाले जीवन के बारे में, उद्धार के मार्ग के बारे में और पाप के बारे में जानने के द्वारा, और इससे भी बढ़कर नरक के बारे में इन संदेशों के द्वारा हमें इसमें परमेश्वर के गहरे प्रेम को एहसास करना है जिसे नरक को बनाना पड़ा। कुछ लोग परमेश्वर के न्याय के बारे में गलतफहमी रखते हैं, इसीलिए इस सत्र में मैं उनकी कुछ गलतफहमियों को दूर करूंगा जो कुछ लोग नरक के बारे में रखते हैं। यदि आप आज के संदेश को अच्छे से समझेंगे तो आप परमेश्वर के बहुतायत के प्रेम को उसके न्याय में महसूस कर पाएंगे। मैं सचमुच आशा करता हूं कि आप उद्धार प्राप्त कर सकें और स्वर्ग के राज्य में जा सकें परमेश्वर के गहरे प्रेम के द्वारा। और मैं ये भी आशा करता हूं कि आप प्रेम और न्याय की निरंतर समझ प्राप्त कर सकें ताकि आप असंख्य मर रही आत्माओं को स्वर्ग की ओर ले जा सकें। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, जो लोग परमेश्वर पर विश्वास नहीं करते उन लोगों में भी कुछ ऐसे हैं जो स्वर्ग और नरक के अस्तित्व पर विश्वास करते हैं। और साथ ही कुछ लोग कहते हैं कि अगर आप एक अच्छा जीवन जिएंगे तो क्या आपको चर्च जाना जरूरी है? अगर भले लोग स्वर्ग में जाएंगे तो क्या ये अच्छा नहीं है? सिर्फ स्वर्ग और नरक के अस्तित्व को मान लेने के द्वारा या फिर सिर्फ भला होने के द्वारा कोई व्यक्ति स्वर्ग के राज्य में नहीं जा सकता है। हम उद्धार तब पाते हैं, स्वर्ग के राज्य में तब जाते हैं जब हम yeshu masih पर विश्वास करने के द्वारा पापों की क्षमा प्राप्त करते हैं। आज के पाठ में जो धनी व्यक्ति था उसके हृदय में भी कुछ भलाई थी। जब वह कब्र में आग से झुलस रहा था तब भी वह अपने भाइयों के लिए चिंतित था। आज के लोगों से जब उसकी हम तुलना करें तो तुलनात्मक रूप से वह एक भला व्यक्ति था, क्योंकि वह अपने भाइयों के लिए चिंतित था। यद्यपि वो इस बात को जानता था कि वह सदाकाल के लिए नरक में पड़ा रहेगा। लेकिन अगर हम आज की बात करें तो आज कैसा है? आज यहां तक कि अगर एक भाई अपने भाई का कर्ज ना चुकाएं तो वे एक दूसरे के शत्रु बन जाते हैं। जब उनका पड़ोसी संपन्न होता है तो वो अपने पड़ोसियों से ईर्ष्या रखने लग जाते हैं। लेकिन इस धनी व्यक्ति का हृदय भला था, परंतु तो भी उसने उद्धार नहीं पाया, बल्कि वो नरक में जा गिरा। आपको इस बात को याद रखना है।
लूका सोलह अध्याय सत्ताईस और अट्ठाईस पद कहता है, उसने कहा, हे पिता, मैं तुझसे विनती करता हूँ कि तू उसे मेरे पिता के घर भेज, क्योंकि मेरे पाँच भाई हैं, वह उनके सामने इन बातों की गवाही दें, ऐसा ना हो कि वे भी इस पीड़ा की जगह में आएँ। परंतु क्योंकि वह वचनानुसार नहीं जिया और उसका समय मूसा की व्यवस्था का समय था, इसलिए वो उद्धार प्राप्त नहीं कर पाया। व्यवस्था के अनुसार एक युवक को जो कुछ उसका है उसे बेचकर गरीबों को दे देना चाहिए। एक युवक ने जो यीशु के पीछे हो लिया था, यीशु से पूछा कि मैं उद्धार पाने के लिए क्या करूँ? वो कह रहा था कि वो इस व्यवस्था को मानता है, उस व्यवस्था को मानता है। तब प्रभु ने उससे कहा कि जो कुछ उसका है वो सब बेचकर गरीबों को दे दें। और यह सुनकर वो युवक दुखी होकर वहाँ से चला गया। उन धनी लोगों की यह दशा कितनी दयनीय है। जो कुछ उनके पास है उन्हें उससे संतुष्ट रहना चाहिए, परंतु वे अधिक और अधिक पाने की कोशिश करते हैं। हालाँकि मैं ये नहीं कह रहा कि आपको पैसा नहीं कमाना चाहिए, आपको आशीषें मिलनी चाहिए जिसे परमेश्वर देता है, और जो कुछ आपने कमाया है परमेश्वर के राज्य और भलाई के कामों के लिए आपको उसको इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। परंतु जब मैं कुछ लोगों को देखता हूँ जो अधिक और अधिक कमाने की कोशिश करते हैं, घरों को खरीदते हैं, अपना कोष बढ़ाते हैं, मुझे उन पर दया आती है। यदि आप उनमें से ऐसे हैं, आप मुझे नापसंद कर सकते हैं, लेकिन मैं कुछ और नहीं कर सकता ऐसा महसूस करने के बजाय। ये परमेश्वर का वचन है और प्रभु ने ऐसा ही सिखाया है। उद्धार पाने का यही सही तरीका है। वे जो अधिक से अधिक कमाने के लिए परिश्रम करते हैं, वे मुझे नापसंद कर सकते हैं, लेकिन तो भी मुझे इसी तरह से उन्हें सिखाना होगा। मैंने भी स्वयं से इस तरह का जीवन जिया है और मैंने लोगों को दिया है। आज कुछ लोग सुसमाचार के बारे में प्रश्न पूछते हैं, ये कहते हुए कि क्यों हम उद्धार पाते हैं, क्यों हम स्वर्ग केवल तब जाते हैं जब हम yeshu masih पर विश्वास करते हैं। वो पाप की समस्या के कारण है। स्वर्ग साफ और शुद्ध स्थान है और पापी वहाँ नहीं जा सकता। कुछ लोग जो क्रूस का संदेश नहीं जानते हैं, वे कहते हैं कि क्यों आप विश्वास करते हैं कि केवल yeshu masih पर विश्वास करने के द्वारा आपका उद्धार होगा। रोमियो छह अध्याय तेईस पद कहता है, पाप की मजदूरी मृत्यु है। इसीलिए अगर आप इस पाप की समस्या का समाधान नहीं करेंगे तो आप मृत्यु का सामना करेंगे। यहाँ पर मृत्यु केवल शारीरिक मृत्यु ही नहीं है, वो शारीरिक मृत्यु जिसका सामना हम इस धरती पर करते हैं, बल्कि यह आत्मा की मृत्यु को दर्शाता है, जो है सदाकाल के लिए नरक में पीड़ा उठाना।
आपको अधिक से अधिक लोगों को सुसमाचार का प्रचार करना चाहिए ताकि लोग आत्महत्या ना करें। ऐसे बहुत से लोग हैं जो आत्महत्या कर रहे हैं। खास तौर पर लोग आत्महत्या इसीलिए करते हैं क्योंकि स्टॉक मार्केट में उनका नुकसान हो जाता है। अगर वो अपने पैसे का निवेश करते तो आत्महत्या करने का उनके पास कोई कारण नहीं होता, लेकिन वो दूसरों से पैसा उधार लेते हैं और फिर उनका पैसे का नुकसान हो जाता है, बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है और वो उस नुकसान की भरपाई नहीं कर पाते, इस वजह से वो आत्महत्या कर लेते हैं। इसलिए मैं हर वक्त आपसे कहता हूँ कि स्वार्थपन इच्छा और लालच को आप दूर कीजिए, बल्कि एक उचित जीवन यापन कीजिए। यदि आप एक पेशेवर ना हो जो अपने काम को बहुत अच्छे से जानता हो, जो जानता है कि वो क्या कर रहा है, तो आप इस तरह से स्टॉक मार्केट में शामिल ना होइए। मैंने देखा है बहुत से लोगों को इस तरह से पीड़ा उठाते हुए, और ऐसे भी लोग हैं जो ये सोचते हैं कि वो भला जीवन जी रहे हैं, उनके लिए भी ऐसा असंभव है कि उनके अंदर कोई पाप ना हो, क्योंकि सभी मनुष्य जाति के अंदर मूल पाप है जो आदम से आया है, और वो स्वयं भी बहुत पाप करते हैं। और पाप की इस समस्या का समाधान पाने के लिए और उद्धार पाने के लिए, स्वर्ग जाने के लिए आपको क्या करना होगा? रोमियो दस अध्याय नौ पद में लिखा है, यदि तो अपने मुंह से यीशु को प्रभु जानकर अंगीकार करें और अपने मन से विश्वास करें। क्या आप इस तरह से अंगीकार करते हैं कि परमेश्वर ने उसे मरे हुओं में से जिलाया? यदि आप अपने दिमाग में विश्वास करते हैं कि परमेश्वर ने प्रभु को मरे हुओं से जिलाया, तो क्या आप उद्धार पाएंगे? नहीं, बिल्कुल। आइए मैं फिर से दोहराता हूं। आइए मैं फिर से दोहराता हूं। यदि तू अपने मुंह से यीशु को प्रभु जानकर अंगीकार करें और अपने मन से विश्वास करे कि परमेश्वर ने उसे मरे हुओं में से जिलाया, तो तू निश्चय उद्धार पाएगा। आमीन। आप उद्धार पाएंगे जब आप अपने मन से विश्वास करेंगे। यहां पर प्रभु को यीशु समझकर अंगीकार करना केवल होठों से प्रभु प्रभु कहना नहीं है। आपको अपने दिमाग में ज्ञान के रूप में विश्वास नहीं करना है। आपको अपने विचारों में विश्वास नहीं करना है। आप अपने विश्वास को जांचिए, क्या आप अपने मन में या अपने दिमाग में विश्वास करते हैं? आप बड़ी आसानी से इसे जांच सकते हैं। आप आसानी से जांच सकते हैं कि क्या आप मन में या शारीरिक रूप से विश्वास करते हैं। आपको जांचना चाहिए कि क्या आपके पास शारीरिक विश्वास है या आत्मिक विश्वास है।
उदाहरण के लिए, प्रभु के दिन को पवित्र नहीं मानना, संपूर्ण दशमांश नहीं देना। यदि आप बाइबल में सचमुच विश्वास करते हैं, परमेश्वर के वचन में विश्वास करते हैं, तो कौन संपूर्ण दशमांश नहीं देगा? परमेश्वर निश्चित रूप से मलाकी में वादा करता है कि वो हम पर आशीषें उंडेलेगा अगर हम संपूर्ण दशमांश देंगे। और परमेश्वर ने कहा है कि हम उसे जांचें कि क्या वो आशीष देगा या नहीं। उसके बावजूद भी कुछ ऐसे लोग हैं जो विश्वास नहीं करते। बाइबल कहती है कि आप चोर हैं यदि आप दशमांश नहीं देते हैं, क्योंकि आप परमेश्वर का चुराते हैं, तो आप कितने महान चोर हैं। यदि आप व्हाइट हाउस में सेंध लगाएँ और वहां से कुछ चुराएँ, तो आपको क्या लगता है कि आप कौन हैं? और यदि आप कुछ ऐसा चुराए जो परमेश्वर का है, जो सेनाओं का यहोवा है। इसलिए यदि आप सचमुच विश्वास करते हैं तो आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर आप ऐसा करते हैं तो केवल होठों से आप विश्वास करते हैं, मन से नहीं। यदि आप सचमुच हृदय से विश्वास करेंगे तो आपके कर्म प्रकट होंगे। आप शरीर के कार्य नहीं करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप नरक जाएंगे। और दस पद कहता है, क्योंकि धार्मिकता के लिए मन से विश्वास किया जाता है और उद्धार के लिए मुंह से अंगीकार किया जाता है। केवल तब जब बाइबल में परमेश्वर के वचनानुसार जीने के हम कार्य प्रकट करेंगे और एक धर्मी जीवन जिएंगे, तभी हमें कहा जा सकता है कि हमारे पास सच्चा विश्वास है और हम उद्धार पा सकते हैं। यदि आप सचमुच मन से विश्वास करें तो निश्चित रूप से वचनानुसार जीने के कार्य प्रकट होंगे। केवल तब जब आप मन से विश्वास करें और अपने होठों से अंगीकार करें, तभी वह अंगीकार सच्चा अंगीकार माना जाएगा। इस प्रकार से सुसमाचार का मूल यह है कि उद्धार पाने और स्वर्ग जाने का एकमात्र मार्ग yeshu masih है। आप जब सुसमाचार सुनते हैं तो आप में से कुछ लोगों के पास इस तरह के प्रश्न हो सकते हैं। एक प्रश्न उनके बारे में हो सकता है जिन्होंने कभी भी प्रभु के बारे में नहीं सुना और ना ही उसे ग्रहण किया। उन लोगों का क्या होगा जो yeshu masih से पहले इस संसार में थे, और उन लोगों के विषय में क्या है जो yeshu masih के बाद भी संसार में थे लेकिन उन्होंने yeshu masih के बारे में कभी नहीं सुना? और साथ ही उन बच्चों, उन शिशुओं का क्या होगा जो इतनी छोटी उम्र में मर गए, जिस उम्र में प्रभु को समझना उनके लिए मुश्किल था। इस तरह के मामले में क्या वो सब नरक चले गए क्योंकि उन्होंने प्रभु पर विश्वास नहीं किया? नहीं, ये सही नहीं है।
न्यायी परमेश्वर ने उनके लिए भी उद्धार का मार्ग खोला जो इस तरह की परिस्थितियों में पाए जाते हैं। उनका उद्धार उनके विवेक के अनुसार होगा, जिसे हम विवेक का न्याय कहते हैं। सभोपदेशक तीन अध्याय ग्यारह पद में लिखा है, फिर उसने मनुष्यों के मन में अनादि अनंत काल का ज्ञान उत्पन्न किया है। परमेश्वर ने मनुष्यों के मन में अनादि अनंत काल का ज्ञान उत्पन्न किया है। इसलिए जो भले लोग थे वो yeshu masih के आने से पहले भी परमेश्वर को मानते थे। इसलिए वे जिनके पास भला विवेक होगा वो अपने हृदय से, अपने स्वभाव से ही परमेश्वर की खोज करेंगे, चाहे वो सुसमाचार ना भी सुने। वो जीवन और मृत्यु पर भी विश्वास करेंगे, चाहे वो साफ भी ना हो। और साथ ही रोमियो एक अध्याय बीस पद कहता है, क्योंकि उसके अनदेखे गुण अर्थात उसकी सनातन सामर्थ्य और परमेश्वरत्व जगत की सृष्टि के समय से उसके कामों के द्वारा देखने में आते हैं, यहाँ तक कि वे निरुत्तर है। इसका मतलब यह है कि कोई भी बहाना नहीं बना पाएगा ये कहते हुए कि उनका उद्धार इसलिए नहीं हुआ क्योंकि वे नहीं जानते थे कि यीशु कौन है, इस वजह से वो yeshu masih पर विश्वास नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि वे जीवित सृष्टिकर्ता परमेश्वर को संसार की सभी वस्तुओं के द्वारा भी देख सकते थे। यदि वे जानते कि परमेश्वर जिंदा है तो वो भलाई में जीते और बचाए जाते, क्योंकि उसके अनदेखे गुण अर्थात उसके सनातन सामर्थ्य और परमेश्वरत्व जगत की सृष्टि के समय से उसके कामों के द्वारा देखने में आते हैं। मैं परमेश्वर के सामर्थ्य प्रकट करता हूं, लेकिन क्या आप सामर्थ्य देख सकते हैं? जब मैं वेदी से प्रार्थना करता हूं तो आप में से बहुत से लोग चंगे हो जाते हैं। जुकाम, बुखार, बहुत सी बीमारियां आपको छोड़कर चले जाती हैं जब मैं प्रार्थना करता हूं। जब मैं प्रार्थना करता हूं तो मुझ में से सामर्थ्य निकलती हैं और ज्योति भी मुझसे निकलती हैं और आपको घेर देती हैं। और फिर आपके विश्वास के अनुसार आप रोगाणुओं से चंगे हो जाते हैं, टूटे हुए दांत ठीक हो जाते हैं, सारे प्रकार के कार्य प्रकट होते हैं। इसी तरह से यद्यपि वे दिखाई नहीं देते तो भी उसकी सामर्थ्य और परमेश्वरत्व उसमें है और आप चंगे हो जाते हैं। हालांकि जिनकी आत्मिक आंखें खुली है वो ये सब देख सकते हैं। उसकी सनातन सामर्थ्य और परमेश्वरत्व वो साफ रूप से दिखने में आते हैं और जो कुछ बनाया गया है उससे समझे जा सकते हैं और वे निरुत्तर हैं इन सब बातों के द्वारा। आप ये नहीं कह सकते कि मैं तो नहीं जानता था इसलिए मैंने विश्वास नहीं किया। वे जो भले हैं वे स्वाभाविक रूप से परमेश्वर के अस्तित्व में विश्वास करेंगे। प्रकृति की सारी चीजों को देखने के द्वारा वे स्वर्ग पर विश्वास करेंगे, भला और धर्मी जीवन जीने की कोशिश करेंगे। प्रेरित पौलुस जो परमेश्वर से साफ रीति से बातें करता था, उसने विवेक के न्याय के बारे में लिखा। रोमियो दो अध्याय चौदह और पंद्रह पद कहता है, फिर जब अन्य जाति लोग जिनके पास व्यवस्था नहीं, स्वभाव ही से व्यवस्था की बातों पर चलते हैं, तो व्यवस्था उनके पास ना होने पर भी वे अपने लिए आप ही व्यवस्था है, वे व्यवस्था की बातें अपने हृदयों में लिखी हुई दिखाते हैं और उनके विवेक भी गवाही देते हैं और उनकी चिंताएँ परस्पर दोष लगाती है या उन्हें निर्दोष ठहराती हैं। वे जो भलाई के लोग हैं, वे अपने विवेक के अनुसार कार्य करते हैं। यदि उन्हें लगता है कि यह भलाई है तो वो उसी के अनुसार जीते हैं। मान लीजिए वे सुबह सुबह घूमने चले गए, उन्हें खांसी आई और बलगम निकल आई, तो जो विवेक वाला व्यक्ति है उसे सड़क पर नहीं थूकेगा। क्यों? क्योंकि वो जानते हैं इसे दूसरों को असुविधा होगी। मान लीजिए यदि वो जगह आपकी अपनी जगह हो, क्या आपको वहाँ थूकना पसंद होगा? आप ऐसा नहीं करेंगे यदि वो आपकी अपनी जगह होगी। इसलिए वो लोग सार्वजनिक जगहों पर नहीं थूकेंगे। जिनके पास ऐसा भला विवेक होगा वो ऐसा नहीं करेंगे। और ये कहता है कि फिर जब अन्य जाति जिनके पास व्यवस्था नहीं, स्वभाव ही से व्यवस्था की बातों पर चलते हैं। और यहाँ पर लिखा है, उनके विवेक भी गवाही देते हैं और उनकी चिंताएँ परस्पर दोष लगाती या उन्हें निर्दोष ठहराती हैं। यदि वो कुछ ऐसा करें जो उनके विवेक के विरुद्ध हो, तो जिनके पास भला विवेक है उनके विवेक में दोष महसूस होगा, उनका विवेक ही उन पर दोष लगाएगा। यहाँ तक कि सुसमाचार सुने बगैर भी उनके पास ऐसा हृदय है, और अगर उन्हें सुसमाचार को ग्रहण करने का मौका मिलता तो क्या वो प्रभु को ग्रहण नहीं करते? इसीलिए परमेश्वर सिर्फ इस बात के लिए उन्हें नरक में नहीं डालेगा कि वे प्रभु को नहीं जानते थे, बल्कि विवेक के न्याय के द्वारा वो उन्हें स्वर्ग में ग्रहण करेगा। लेकिन जिनके विवेक भले नहीं हैं वो परमेश्वर को नहीं खोजते, चाहे उनकी स्थिति या परिस्थिति एक ही समान क्यों ना हो। वो अपनी इच्छा और वासनाओं के चलते पाप के पीछे चलते हैं। यदि वो सुसमाचार सुनते तो क्या वो विश्वास करते? वो विश्वास नहीं करते और उनके बुरे हृदयों के अनुसार वे नरक जाएँगे। यहाँ पर मनुष्य सही से न्याय नहीं कर सकता है कि किसका उद्धार होना चाहिए, किसका नहीं होना चाहिए। पहला शमूएल सोलह अध्याय सात पद कहता है, क्योंकि यहोवा का देखना मनुष्य का सा नहीं है। मनुष्य तो बाहर का रूप देखता है, परंतु यहोवा की दृष्टि मन पर रहती है। केवल सृष्टिकर्ता परमेश्वर ही मनुष्यों के भीतरी हृदय को देख सकता है और वो सही से न्याय कर सकता है। यहाँ पर जिस बात का हमें पता होना चाहिए कि वे जिन्होंने विश्वास नहीं किया, यद्यपि वो यीशु को जानते थे, उनका उद्धार विवेक के न्याय के अनुसार नहीं होगा, क्योंकि यह तो साफ है कि क्यों उनका उद्धार नहीं हो सकता। वे जिन्होंने अपना जीवन सुसमाचार आने से पहले जिया, उनका विवेक के अनुसार न्याय होगा। परंतु सुसमाचार प्रचार होने के बाद भी उन्होंने yeshu masih को ग्रहण नहीं किया, यद्यपि लोगों ने उन्हें प्रचार किया। इसलिए वो विवेक के न्याय की वस्तु नहीं है, उनका उद्धार नहीं होगा। जब सुसमाचार का प्रचार किया गया था तब उन्हें ग्रहण करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने नहीं सुना।
कुछ लोग मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि मेरे पति बहुत अच्छे हैं, लेकिन जब मैं उन्हें सुसमाचार का प्रचार करती हूँ तो वो सुनने की कोशिश नहीं करते। कृपया मेरे पति के लिए प्रार्थना कीजिए। वो कहते हैं कि उनके पति अच्छे हैं, लेकिन वो सुसमाचार को नहीं सुनते, ना ही चर्च आते हैं। तो फिर उनकी अच्छाई कहाँ है? क्या वो भलाई के लोग हैं? जब वो अपनी पत्नियों की नहीं सुनते, जब वो उन्हें कहती हैं कि स्वर्ग और नरक है, वो सुसमाचार को नहीं सुनते। क्या वो सचमुच भलाई के लोग हैं? उनके सामने सभी बातों के प्रमाण हैं, लेकिन वो उन्हें नहीं देखते। क्या वो भलाई के लोग हैं? यदि वे भलाई के होते तो उन्हें अपनी पत्नियों की, अपने बच्चों की सुननी चाहिए। तो फिर क्यों उनकी पत्नियाँ कहती है कि उनके पति भलाई के हैं? सिर्फ इसलिए क्योंकि वो उनके साथ अच्छे रहते हैं। जैसे वे अपने परिवार के साथ भले हैं, उन्हें दूसरों के साथ भी करनी चाहिए। उन्हें दूसरों के साथ भलाई करनी चाहिए जैसे वे अपने परिवार के साथ करते हैं। यहाँ तक कि चोर और डाकू भी अपने परिवार से प्रेम करते हैं। आप समझ पा रहे हैं? पत्नियाँ कहती हैं कि उनके पति भले हैं क्योंकि पति अपनी पत्नी के साथ भलाई करता है। जो भलाई के लोग होते हैं उन्हें सभी लोगों के साथ भलाई करनी चाहिए जैसे वे अपने परिवार के साथ करते हैं। लेकिन परमेश्वर की वे संतान जो बचाए गए हैं, उन्हें सबसे पहले सभी को सुसमाचार का प्रचार करना चाहिए। चाहे उद्धार पाने की कोई संभावना ना भी हो, तो भी उनको प्रचार करने के द्वारा उन्हें और अधिक मौका मिलता है उद्धार पाने का। इसीलिए मुझे आशा है कि हम सुसमाचार प्रचार करने के महत्व को और भी अधिक बढ़ावा देंगे। आइए अब हम उद्धार पाने की प्रक्रिया को देखेंगे विवेक के न्याय के द्वारा, दोनों ही पुराने और नए नियम में। सबसे पहले पुराने नियम में प्रभु के इस धरती पर आने से पहले उन लोगों ने कैसे उद्धार पाया, इसकी श्रेणी दो अलग-अलग भागों में बांटी जा सकती है। पहली श्रेणी वो लोग जो परमेश्वर के चुने हुए लोग हैं और दूसरा है सारे अन्य जाति। इस्राएलियों को मिस्र से निकालने के बाद परमेश्वर ने उन्हें मूसा के द्वारा व्यवस्था दी, इसलिए पुराने नियम के इस्राएलियों ने व्यवस्था मानने के द्वारा उद्धार प्राप्त किया। परंतु वो अन्य जाति जो व्यवस्था नहीं जानते थे, ना परमेश्वर को जानते थे, उनके उद्धार का निर्णय उनके विवेक के अनुसार हुआ। इन लोगों की आत्माएँ ऊपरी कब्र में थी, लेकिन यीशु के क्रूस उठाने के बाद वो ऊपरी कब्र में गया और उद्धार का सुसमाचार उन्हें सुनाया। जैसे कि पहला पतरस तीन अध्याय उन्नीस पद में लिखा है, उसमें उसने जाकर कैदी आत्माओं को भी प्रचार किया। उसने क्रूस का प्रचार वहाँ पर कैदी आत्माओं को किया।
उस स्थान में जहां भले विवेक के लोग रखे हुए थे, वहां हमारा प्रभु गया और सुसमाचार का प्रचार किया। तीन दिनों तक उसने ऐसा किया और असंख्य लोगों ने सुसमाचार को ग्रहण किया, क्योंकि वो भलाई के लोग थे, इसलिए उन्होंने प्रभु के द्वारा प्रचार किए हुए सुसमाचार को सुना और ग्रहण किया। वो भविष्यद्वक्ता जो प्रभु से पहले मर गए थे, उन्होंने भी वहां पर सुसमाचार का प्रचार किया और अब प्रभु वहां गया और उसने सुसमाचार का प्रचार किया। और हमारे प्रभु ने उनसे कहा होगा कि मैं मसीहा हूं, मैं क्रूस पर मरा आपको आपके पापों से मुक्त करने के लिए। और उन्होंने भी अवश्य कहा होगा हाँ और आमीन। वहां ज्यादा समय नहीं लगा होगा, इसलिए वो आत्माएं जो ऊपरी कब्र में थी, उन्होंने भी प्रभु के लहू के द्वारा उद्धार पाया। परंतु वहां पर कुछ ऐसे भी लोग हैं जो नए नियम में सुसमाचार सुने बगैर ही मर गए थे। उनका उद्धार किस तरह से होगा? हमारे प्रभु के इस धरती पर आते ही सुसमाचार पूरे संसार में नहीं फैल गया था। ऐसे बहुत से लोग थे जो बहुत से कारणों से सुसमाचार को नहीं सुन पाए। उनका उद्धार भी विवेक के न्याय के अनुसार होगा। उनके मरने के बाद वो तीन दिनों तक उपली कब्र में रहते हैं और वो yeshu masih के बारे में सीखते हैं और प्रभु को ग्रहण करने के बाद वो स्वर्गलोक में इंतजार स्थल में भेज दिए जाते हैं। हमारे प्रभु के पुनरुत्थान और स्वर्ग आरोहण के बाद ही वे स्वर्गलोक गए। मसीह में प्रिय भाई और बहनों, कुछ ऐसे भी लोग हैं जो अपनी स्वतंत्र इच्छा से प्रभु को ग्रहण नहीं कर पाते हैं, जैसे कि छोटे शिशु जो जल्दी मर जाते हैं, उनका उद्धार कैसे होगा? आइए हम उम्र के आधार पर उद्धार के मापदंड को देखेंगे। चाहे कोई व्यक्ति कितना ही छोटा क्यों ना हो, न्याय अवश्य ही होना है। न्याय के बाद एक व्यक्ति या तो स्वर्ग जाएगा या नरक जाएगा। क्यों है ऐसा? मनुष्यों की आत्मा कभी नहीं बुझती है और ना ही वह शारीरिक मृत्यु के बाद गायब हो जाती हैं। इसलिए या तो कोई व्यक्ति स्वर्ग जाता है या नरक जाता है। लेकिन छोटे बच्चे के मामले में उद्धार को निर्धारित करने का मापदंड बड़ों से थोड़ा सा अलग है। छोटे बच्चों में स्वयं से चीज़ों को पहचान करने की योग्यता नहीं होती है और साथ ही उनके लिए यह मुश्किल होता है कि वो अपनी इच्छा से कार्य कर सकें। सबसे पहले मैं आपको गर्भस्थ शिशु के उद्धार के बारे में आपको बताऊंगा जो माँ के गर्भ में मर जाते हैं। यहाँ तक कि शुक्राणु और अंडाणु के गर्भाधान के बाद भी एक परिपक्व गर्भस्थ शिशु को पाँच महीने तक आत्मा नहीं दी जाती है। पाँच महीने के बाद ही छठवें महीने की शुरुआत में आत्मा शरीर में दी जाती है।
आजकल के दिनों में विज्ञान काफ़ी अधिक विकसित हो चुका है। क्या उन्होंने कुत्तों का प्रतिरूपण किया है? मेरा मतलब है कुत्तों या सूरों का प्रतिरूपण। मनुष्यों का प्रतिरूपण करना असंभव है। क्यों? एक प्रतिरूपण व्यक्ति अर्थात क्लोन से बनाया हुआ व्यक्ति वो जानवरों के समान है क्योंकि उसमें कोई आत्मा नहीं होता। वो जानवरों के समान जी सकता है, लेकिन क्योंकि उसके अंदर कोई आत्मा नहीं है, इसीलिए वो परमेश्वर की खोज नहीं करता, ना ही मनुष्य के समान कर्तव्य करता है। वो मनुष्य के समान दिखता तो है, लेकिन वो मनुष्य है नहीं। पांच महीने के बाद छठवें महीने की शुरुआत में आत्मा मनुष्यों में दी जाती है। आपकी सूचना के लिए यदि चिकित्सक रूप से भी बात करूं तो श्रवण अंग अर्थात सुनने वाले अंग पांच महीने के बाद ही पूरे होते हैं और पांच महीने के बाद ही उनकी पलकें बनती हैं और वो आंखें खोलते हैं। और दिमाग की सिकुड़न जो दिमाग की कार्यविधि को प्रकट करती है, उसका विकास भी पांचवें और छठे महीने में होता है। लूका रचित सुसमाचार के एक अध्याय में हम वहां पर एक लेख देखते हैं यूहन्ना बपतिस्मा दाता के बारे में, जब वह छह महीने का था अपनी माँ के घर में कुंवारी मरियम एलिजाबेथ के घर गई, जो उस वक्त यूहन्ना बपतिस्मा दाता के समय में छठवें महीने में थी। जब एलीशिबा ने मरियम के नमस्कार को सुना तो बच्चा उसके गर्भ में उछल पड़ा। हालांकि वह गर्भ में बच्चा ही था, तो भी उसमें आत्मा थी और यह पवित्र आत्मा के कार्यों के अनुसार हुआ। कुंवारी मरियम ने यीशु को गर्भधारण में पाया और यूहन्ना बपतिस्मा दाता अपनी माँ के गर्भ में छह महीने का था, लेकिन वह पवित्र आत्मा की प्रेरणा के द्वारा इस बात को जानता था और वह अपनी माँ के गर्भ में उछल पड़ा। यद्यपि वह एक गर्भस्थ शिशु था, लेकिन क्योंकि उसके अंदर प्राण और आत्मा था, इसलिए पवित्र आत्मा के अनुसार उसने प्रतिक्रिया दी। यदि एक बच्चा पांच महीने पूरे करने से पहले मर जाए, अर्थात आत्मा दिए जाने से पहले, तो वह ना तो स्वर्ग से संबंध रखता है ना ही नरक से। ये बिल्कुल जानवर के समान है जिसमें कोई आत्मा नहीं। जब जानवर मर जाते हैं, वो ना तो स्वर्ग जाते हैं ना नरक, बल्कि खत्म हो जाते हैं। सभोपदेशक तीन अध्याय इक्कीस पद में लिखा है, क्या मनुष्य का प्राण ऊपर की ओर चढ़ता है? यदि यह नया नियम होता तो यह मनुष्य की आत्मा लिखा होता, लेकिन यहाँ पर लिखा है मनुष्य का प्राण। इस वक्त इसमें दोनों ही हैं, बचाई हुई आत्माएं और नहीं बचाई हुई आत्माएं। और पशुओं का प्राण नीचे की ओर जाकर मिट्टी में मिल जाता है।
कुछ लोग ऐसा सोच सकते हैं कि पाँच महीने पूरे होने से पहले बच्चे को घर में मार देना यह कोई पाप नहीं है, लेकिन हमें यहाँ जो बात याद रखनी है वो यह कि जीवन का अधिकार परमेश्वर से संबंध रखता है, चाहे बच्चे में आत्मा हो या ना हो। भजन संहिता एक सौ उनतालीस अध्याय पंद्रह और सोलह पद कहता है, जब मैं गुप्त में बनाया जाता और पृथ्वी के नीचे स्थानों में रचा जाता था, तब मेरी हड्डियाँ तुझसे छिपी ना थी। तेरी आँखों ने मेरे बेडौल तत्वों को देखा और मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे, वे रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखे हुए थे। जब हम पैदा होते हैं तो यह स्वर्ग में लिख लिया जाता है, और जब हम प्रभु को ग्रहण करते हैं तो हमारे नाम जीवन की पुस्तक में लिख लिए जाते हैं। जीवन की पुस्तक में। परंतु वे जो अपने हृदय का खतना नहीं करते बल्कि गंदगी में रहते हैं, उनके नाम जीवन की पुस्तक से काट दिए जाते हैं। जैसे कि प्रकाशित वाक्य में लिखा है, उनके नाम जीवन की पुस्तक से काट लिए जाते हैं, जिसका मतलब है वे उद्धार नहीं पाते। एक बार अगर पवित्र आत्मा बुझ जाता है तो वे उद्धार नहीं पा सकते। वे जिनके नाम जीवन की पुस्तक में लिखे हुए हैं, वे अंतिम न्याय के दिन प्रतिफल पाएँगे, और जिनके नाम जीवन की पुस्तक में नहीं लिखे गए हैं तो उनका न्याय होगा कि वे क्या आग की झील में डाले जाएँगे या गंधक की झील में। आपके घर में आने से पहले ही पिता परमेश्वर सब बातों को जानते हैं, और साथ ही आपके भविष्य के लिए उसने भले विचार और योजनाएँ बनाई, यहाँ तक कि अपनी पुस्तक में लिखा है। इन बातों को सोचकर हम जो एकमात्र प्राणी हैं, हमें हिम्मत नहीं करनी चाहिए कि हम किसी बच्चे के जीवन को अपने वश में करने की कल्पना करें। यदि कोई माता-पिता अपने लाभ के चलते किसी बच्चे की भ्रूण हत्या करें और ऐसा करने में अगर हम भी सहमत हैं, तो यह सृष्टिकर्ता परमेश्वर के विरुद्ध खड़ा होना है जो जीवन का दाता है। और साथ ही जो बच्चा गर्भ में है वो आपका अपना बच्चा है। इसीलिए इस तरह की दयनीय स्थिति कभी भी नहीं होनी चाहिए। मामला जो भी हो, विश्वास और प्रार्थना के साथ माता-पिता को परमेश्वर के हाथों में सौंपना चाहिए ताकि परमेश्वर अपना कार्य कर सकें। कुछ मामलों में विश्वासी आशीष नहीं पाते, बल्कि लगातार परीक्षाओं और आजमाइशों में पड़ते हैं, यद्यपि ऐसा लगता है कि वो एक विश्वास योग्य मसीह जीवन जी रहे हैं। वे एहसास ही नहीं करते कि उन्होंने इस तरह का कार्य पहले किया है, फिर वे पश्चाताप करते हैं। इस तरह से उनकी आजमाइशें और परीक्षाएँ दूर हो जाती हैं। यही आत्मिक नियम का सिद्धांत है। और साथ ही यदि वे अपने आनंद और वासना के चलते एक उड़ाऊ जीवन जिएँ और फिर बच्चे की भ्रूण हत्या करें तो यह परमेश्वर की दृष्टि में और भी अधिक अनुचित है। यदि कोई बच्चा छह महीने या उसे अधिक का है, उसकी भ्रूण हत्या करने के द्वारा परमेश्वर के विरुद्ध महान पाप की दीवार खड़ी करते हैं। छह महीने के बाद बच्चे के अंदर आत्मा होती है। उसको मारना बिल्कुल ऐसे है जैसे किसी बड़े जवान मनुष्य को मारना है। ऐसा करने के द्वारा आप परीक्षा और आजमाइशों में पड़ेंगे। यदि आप इस समस्या का समाधान नहीं करोगे और लगातार पाप पर पाप करते रहोगे तो अंततः आप ऐसे नतीजों पर पहुंचोगे जिससे आप कभी ठीक नहीं हो पाओगे शैतान के दोष लगाए जाने की वजह से। इसलिए कुछ ऐसे लोग हैं जो ये सोचते हैं कि वो अच्छा मसीह जीवन जी रहे हैं, लेकिन वे लगातार आजमाइशों से और मुश्किलों से गुजरते हैं और फिर उन्हें याद आता है कि उन्होंने पहले खून करने की वजह से पाप की दीवार को नाश नहीं किया है, उन्हें उस पाप की दीवार को नाश करना चाहिए। परंतु आप में से कोई भी ऐसा नहीं होना चाहिए जो यह सुनकर डर जाए और निराश हो जाए। यद्यपि आपने इस तरह से कुछ पहले किया भी है, परंतु अब आप सत्य को जानते हैं, इसलिए आप निरंतर पश्चाताप कर सकते हैं और पश्चाताप के फल उत्पन्न कर सकते हैं। मैं आपसे विनती करता हूं कि सच्चे हृदय से परमेश्वर के सामने आप पश्चाताप करें और साथ ही मेल बलि अर्पण करें, अपना बेहतर करने के द्वारा कि उसका हृदय छू सकें। मुझे आशा है कि आप पाप की दीवार को परमेश्वर और अपने बीच में तोड़ने के द्वारा मेल मिलाप में रहें। और अब आपको क्या करना चाहिए यदि आप उत्तर प्राप्त करना चाहते हैं? जैसे कि हर वक्त मैं आपको कहता हूं, ज़्यादातर बीमारियां तब चंगी हो जाती है जब आप इस वेदी से प्रार्थनाओं को ग्रहण करते हैं। परंतु यदि आप चंगे नहीं हुए हैं प्रार्थनाओं को ग्रहण करने के बाद भी, तो इसका मतलब यह है कि कोई ना कोई पाप की ऐसी दीवार होनी चाहिए जिसे आपने अभी तक नहीं तोड़ा है। और इसे तोड़ने के लिए आपको अपने हृदय की गहराई से पश्चाताप करना चाहिए। यदि आप पश्चाताप करें अपने हृदय की गहराई से, तो ऐसा केवल होठों से ही नहीं होना चाहिए कि परमेश्वर मुझे पैसों की बहुत अधिक ज़रूरत थी, इसलिए मैंने बैग चुराने की कोशिश की, इसलिए परमेश्वर मुझे क्षमा करो। क्या आपको लगता है कि होठों से सिर्फ ऐसा अंगीकार करने से सच्चा पश्चाताप हो जाएगा? ये सच्चा अंगीकार हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। परंतु यदि आपने कुछ ऐसा पाप किया है जो आपको मृत्यु की ओर ले जाए, तो उसकी क्षमा तब तक नहीं हो सकती जब तक आप अपने हृदय की गहराई से और बहती हुई नाक से पश्चाताप ना करें। परंतु यदि आपने शरीर की चीज़ों को किया है, तो हो सकता है कि आपको केवल अपने होठों के द्वारा ही अपने पापों का अंगीकार करना होगा और क्षमा मांगनी होगी।
और वो क्षमा हो सकता है और आपको फिर से वही पाप नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह ऐसा पाप नहीं जो मृत्यु की ओर ले जाए, इसलिए केवल होठों से आप पश्चाताप कर सकते हैं। यदि आप अपने हृदय की गहराई से इससे पश्चाताप करें तो फिर आपको वही पाप फिर से नहीं करना चाहिए। और अब यदि आपने कोई ऐसा पाप किया है जो मृत्यु की ओर ले जाए, तो आपको अपने हृदय की गहराई से बहती हुई नाक से आँसू बहाते हुए पश्चाताप करना चाहिए। जब आप पश्चाताप करते हैं, यदि आपकी नाक बह रही है, तो हम क्या कह सकते हैं कि यह आपकी हृदय की गहराई से सच्चा पश्चाताप है? यदि आपको जुकाम लग जाता है तब भी आपकी नाक बहती है, यह आपके हृदय की गहराई से सच्चा पश्चाताप नहीं होगा। भलाई का व्यक्ति जब भली बातें सुनता है या कोई प्रभावकारी संदेश या समाचार सुनता है तो वो आँसू बहाता है, लेकिन क्या वह उसके हृदय की गहराई से पश्चाताप हो गया क्योंकि उसकी नाक बह रही है, आँसू बह रहे हैं? जब आप प्रार्थना करते हैं, आप प्रभावित होते हैं और आँसू बहाते हैं, क्या यह आपके हृदय की गहराई से सच्चा पश्चाताप है? नहीं। यद्यपि आपकी नाक क्यों ना बह रही हो, आँसू क्यों ना बह रहे हो, तो फिर सच्चा पश्चाताप क्या है आपके हृदय की गहराई से? बाइबल आपको कहती है कि अपने हृदय को चीर दो, अपने हृदय का खतना करो। अपने पापों के संदर्भ में आपको एहसास करना चाहिए कि उन पापों के लिए पिता परमेश्वर कितने दुखी हैं, जो पाप आपने किए जिन्हें आपको कभी नहीं करना चाहिए था, जो आपको नरक की ओर ले जाते हैं। आपको कहना चाहिए कि मैं वही पाप फिर से कभी नहीं करूँगा, अपने हृदय को चीरते हुए। आप दुखी हैं, शर्म से भरे हैं और आप निराश हैं उन पापों के लिए जो आपको नहीं करने चाहिए थे। यदि आप इस तरह से पश्चाताप करेंगे तो इसका मतलब यह है कि आप पीड़ा उठा रहे हैं और आपका पश्चाताप दर्दनाक है। इस तरह के पश्चाताप के द्वारा आप वही पाप फिर से नहीं करेंगे। इसकी वजह से आप पूरी तरह से पाप से मन फिराएँगे। यह है वो पश्चाताप जिसे परमेश्वर ग्रहण करेगा। और पाप की दीवार वो नाश हो सकती है। जागृति सभाओं के दौरान जिन लोगों ने सच्चा पश्चाताप किया था, निश्चित रूप से उन्होंने चंगाई पाई। आपको इस बात को समझना चाहिए और अपने हृदय की गहराई से पश्चाताप करना चाहिए। आपको ऐसा पश्चाताप करना चाहिए कि फिर से आप वही पाप ना करें जिसकी वजह से हर दिन आप मृत्यु की ओर जाओ।
तब परमेश्वर आपको क्षमा करेगा और पाप की दीवार नाश की जाएगी और आप उत्तर प्राप्त करेंगे। आपको ये पता होना चाहिए और आपको दूसरों को भी सिखाना चाहिए। यदि आप शरीर की चीज़ें करें तो इसका मतलब यह नहीं कि केवल इस तरह के पश्चाताप के द्वारा वो क्षमा हो जाएं। जब आप अपनी गलती मान लें और परमेश्वर से प्रार्थना करें कि आप ऐसा काम फिर से नहीं करेंगे तो आप क्षमा पाएंगे। परंतु यदि आप अपने हृदय की गहराई से पश्चाताप कर सकें ऐसे कामों के लिए भी, तो आप आसानी से और तेजी से सभी शरीर की चीज़ों को निकाल सकते हैं। आप शरीर के कामों को करना रोक सकते हैं, परंतु शरीर की चीज़ें ऐसी है, चाहे आप ना भी चाहे तो भी आपके मनों में वह आ सकती हैं। इसलिए अगर आप अपने हृदय की गहराई से पूरी तरह से शरीर की चीज़ों के लिए पश्चाताप करें तो यह आपके लिए आसान हो जाएगा तमाम इन शरीर की चीज़ों को दूर करना। आपको इन सभी चीज़ों को सही से समझना है। तो फिर उद्धार का मानक उन बच्चों के लिए क्या है जो छह महीने या उससे बड़े हैं? अगले सत्र में मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, जब आप पाप और न्याय के बारे में संदेशों को सुनते हैं तो आप में से कुछ लोग डर सकते हैं, परंतु क्या कारण है कि परमेश्वर ने न्याय को स्थापित किया है और हमें आज्ञाएं दी है? वो इसीलिए नहीं कि वो हमें न्याय करें, बल्कि इसीलिए कि उद्धार की ओर हमारी अगुवाई करें अपनी इच्छा को बताते हुए। ये उसका प्रेम है ताकि हम पाप ना करें सत्य को जानकर, और अगर कोई ऐसा पाप है जो हमने पहले किया है, ताकि हम उससे पश्चाताप करें और पाप की दीवार को नाश करें। और साथ ही न्यायी परमेश्वर हमें बचाने की कोशिश करता है। अगर थोड़ी सी भी संभावना हमारे बचाए जाने के लिए या उद्धार पाने के लिए होती है तो इसी कारण से उसने विवेक के न्याय को भी स्थापित किया है। सुबह सुबह सड़क साफ करने वाले लोगों के लिए सड़क पर जल रही लाइट काफी मददगार होती है, लेकिन चोरों को वो लाइट पसंद नहीं आती। इसी प्रकार से प्रत्येक व्यक्ति की अलग अलग भावनाएं होती हैं परमेश्वर के न्याय के विषय में, जो दोपहर के सूरज के समान चमकता है। वो जो सचमुच भलाई के लोग हैं, वो उसके कानून का पालन करने की कोशिश करेंगे इस संसार के कानून के साथ साथ। वो धन्यवादी है कि उनके पास कानून है और वो कानून को मानते हैं। वे निश्चित रूप से परमेश्वर के कानून को भी मानेंगे यदि वे विश्वासी हैं, परंतु वे जो भलाई के लोग नहीं हैं, वो लगातार कानून तोड़ते हैं जब दूसरे उनको नहीं देखते, और वो सोचते हैं कि कानून को तोड़ना ये ठीक है। भले लोग जब परमेश्वर के न्याय को देखते हैं तो वे उसमें परमेश्वर के प्रेम को महसूस करेंगे।
परंतु वे जो कोशिश भी नहीं करते हैं, वे परमेश्वर के न्याय को बोझ और भारी महसूस करेंगे। मैं केवल सत्य सिखाता हूं और आप सब बातों को आमीन से और आनंद से ग्रहण करते हैं, परंतु वे लोग जो निराश हो जाते हैं या जिन्हें बुरा लगता है, वे वे हैं जिनके पास कानून तोड़ने वाला मन होता है, या फिर इसलिए क्योंकि वे वचनानुसार नहीं जीते। और जब मैं उन्हें एहसास कराता हूं कि वो सच्चा विश्वास नहीं है, तो उन्हें धन्यवादी होना चाहिए और अपना मन बनाना चाहिए कि वे अपने शारीरिक विश्वास को बदलकर आत्मिक विश्वास में बदलें। लेकिन धन्यवादी महसूस करने के बजाय उन्हें बुरा लगता है। मुझे आशा है कि आप हमेशा सत्य में बने रहेंगे, जैसे मानो आप परमेश्वर के सामने कार्य कर रहे हो और परमेश्वर के न्याय को प्रेम के रूप में महसूस करेंगे। न्याय का होना कितने धन्यवाद की बात है। यदि आप इस सत्य को जानें तो न केवल परमेश्वर के प्रेम के लिए बल्कि उसके न्याय के लिए भी आप धन्यवादी रहेंगे। ऐसा करने के द्वारा आप नई यरूशलेम की ओर आगे बढ़ने पाएं जो स्वर्ग की उज्जवल ज्योतियों से भरा है। प्रभु yeshu masih के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ।